नमस्कार, मैं हूं मोनिका आर्य। नवजात शिशुओं को बचाने की मुहिम PaaLoNaa में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम आपको लेकर चल रहे हैं Jharkhand के दो जिलों में, जहां पिछले दिनों दो नवजात शिशुओं के शव बरामद हुए थे। दोनों ही शिशु लड़के थे। एक घटना बोकारो जिले में घटी तो वहीं दूसरी घटना गुमला जिले में घटी। ये दोनों घटनाएं 26 अक्टूबर को यानी दिवाली के करीब दो दिन बाद घटित हुई हैं। और एक जो बच्चा है, जो बोकारो में जो घटना हुई है वो सुबह सुबह तड़के का समय रहा होगा, भोर जिसको कहते हैं, उस समय में कुछ कुत्तों को लोगों ने देखा जो एक नवजात शिशु के शव को कहीं से खींच कर लेकर आ रहे थे। ये जो घटना है ये बोकारो स्टील सिटी के सेक्टर टू बी में घटी। लोगों ने पुलिस को इन्फॉर्म किया, थाने की पुलिस वहां पहुंची और बच्चे के शव को वहां से ले गई। बच्चे के पेरेंट्स के बारे में या वो बच्चे को कहाँ से लेकर आए थे कुत्ते, उसको थोड़ा सा जानने का, ढूंढने का प्रयास किया गया, लेकिन पुलिस को इसमें कोई भी सफलता नहीं मिली। हमने जब इस बारे में संबंधित थाना प्रभारी से बात की तो उन्होंने बताया कि इस मामले में कोई भी एफआईआर नहीं की गई है, न ही शिशु के शव को पोस्टमार्टम के लिए कहीं भेजा गया था, बल्कि पुलिस ने खुद ही बच्चे के शव को दफना दिया। वहीं जो दूसरी घटना है जो गुमला जिले में घटी है, वो गुमला जिले के घाघरा थाना क्षेत्र के जलका गांव में हुई। यहाँ विजय पासवान के खेत में एक कुआं था, इस कुएं से खेत में पटवन का काम लिया जाता था। इसी कुएं में बच्चे का शव बरामद हुआ। ग्रामीणों ने जब बच्चे के शव को वहाँ कुएं में तैरते हुए देखा तो उन्होंने तुरंत घाघरा थाने को इन्फॉर्म किया। जो वहाँ के थाना प्रभारी हैं श्री अमित जी, उनसे हमने बात की और उन्होंने बताया कि मामले में आईपीसी सेक्शन 316 बाई 318 के तहत केस दर्ज कर लिया गया है। साथ ही शिशु के शव को पोस्टमार्टम के लिए सदर थाने भी भेजा गया। गुमला के ही सॉरी सदर थाने नहीं, गुमला के सदर अस्पताल में भेजा गया। आमतौर पर जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो एक हफ्ते में आ जाती है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने का इंतज़ार है। पुलिस को संदेह है कि आम जो लोगों ने उन्हें बताया कि लोक लाज के भय से शायद किसी ने बच्चे को वहाँ पर डाल दिया, कुएं में डाल दिया और उसकी हत्या कर दी है। पुलिस को भी यही संदेह है, लोकलाज से मतलब है कि किसी बिन ब्याही माँ ने बच्चे को जन्म दिया और वहाँ कुएं में डालकर बच्चे की जान ले ली। लेकिन PaaLoNaa को संशय कुछ और है। बच्चे के शरीर पर कुछ सफ़ेद सफ़ेद तरह के निशान नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा बच्चे का जो प्लेसेंटा है, जो गर्भनाल भी है, वो भी बच्चे के साथ लगी हुई है।
और पुलिस से बातचीत करने पर यह मालूम हुआ कि बच्चे के सर के दाहिनी तरफ चोट भी लगी हुई है। ये चोट उसे कुएं में डालने के दौरान भी लग सकती है और ये भी हो सकता है कि कुएं में डालने से पहले बच्चे के सिर पर चोट मारकर उसकी हत्या की गई हो और उसके बाद उसे वहाँ कुएं में डाला गया हो। PaaLoNaa का एक संदेह ये भी है कि संभवतः बच्चे की जो हत्या है ये उसके शरीर पर जो सफ़ेद रंग के जो निशान नज़र आ रहे हैं वो शायद किसी तरह की कोई स्किन डिजीज़ हो सकती है या उन निशानों की वजह से ही उस बच्चे से पिंड छुड़ाने के लिए लोग जो जिन्होंने भी बच्चे की हत्या किया उन्होंने उसको वहाँ पर मार कर डाल दिया है या कुएं में डालकर उसकी जान ले ली है। लोक लाज वाला भी एक मामला हो सकता है। ये तो गहन जांच पड़ताल के बाद ही पता चल पाएगा कि असल में ये मामला क्या है, लेकिन अफसोसजनक बात यह है कि safe surrender का विकल्प होते हुए भी लोग अभी भी उसका चुनाव न कर कर अपने बच्चों की जान ले लेते हैं। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जिसकी तरफ मैं आपका ध्यान दिलाना चाहूँगी वो ये है कि दो घटनाएं हुई हैं, दोनों Jharkhand राज्य में हुई हैं, लेकिन एक मामले में पुलिस ने केस दर्ज किया है और दूसरे मामले में नहीं किया है। PaaLoNaa ने 2018 से राज्य में एफआईआर दर्ज करवाने को लेकर एक ड्राइव चलाया जिसमें पुलिस का, jharkhand police का काफ़ी सहयोग मिला है। और ख़ासकर मैं जिक्र करना चाहूँगी एडीजी अनिल पाल्टा सर का और तत्कालीन एसपी अजीत पीटर डुंगडुंग जी का, जिन्होंने इस इन इस अपराध को बहुत गंभीरता से लिया और इनिशिएटिव लिया, पुलिस ऑफिसर्स की ट्रेनिंग करवाई। और PaaLoNaa ने इस पर अभी तक करीब संभवतः 1000 पुलिस ऑफिसर्स को ट्रेनिंग दी है इस शिशु हत्या के मुद्दे पर, और उसके पॉजिटिव रिजल्ट्स सामने आए। इस मामले में एफआईआर दर्ज होने लगी जो कि 2018 से पहले नहीं होती थी। पिछले कुछ महीनों से ये ट्रेनिंग बंद है। ये ज़रूरी है कि राज्य के हर पुलिसकर्मी को मालूम हो कि शिशु हत्या एक गंभीर अपराध है। ये भी उसी तरह की एक हत्या है जैसे कि एक बड़े व्यक्ति की हत्या होती है। कोई भी बड़े व्यक्ति की जब डेड बॉडी मिलती है तो उसको पोस्टमार्टम के लिए भेजा जाता है ताकि रीज़न ऑफ डेथ जाना जा सके। उसी के बाद उसमें प्रॉपर सेक्शन लगाते हुए एफआईआर दर्ज की जाती है। तो किस इस तरह कोई बच्चे का शव मिलने पर उसमें केस दर्ज नहीं करना या उसका पोस्टमार्टम नहीं करवाना, ये बहुत ही गलत है, ये गैरकानूनी भी है और ये एक तरह से एक अपराध पर पर्दा डालने के समान है। कम से कम पुलिस के अधिकारियों को, पुलिस के लोगों को, पुलिस के स्टाफ को और उन लोगों को जो इन बच्चों के संरक्षण से सीधे तौर पर जुड़े हुए हैं, उन्हें इस तरह की गलती या इस तरह की लापरवाही नहीं करनी चाहिए। कोई भी बच्चा कहीं मिलता है, चाहे वो जीवित अवस्था में मिले या फिर मृत अवस्था में मिले, उस मामले में एफआईआर प्रॉपर सेक्शंस में ज़रूर होनी चाहिए। धन्यवाद।